तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp के एक नए फीचर के बारे में जिसका नाम है WhatsApp multi multi device support नाम से ये नया फीचर को लॉन्च कर दिया गया है, जिसके बारे में उन्होंने कुछ दिन पहले ही कह दिया था कि हम इसको लॉन्च करेंगे आने वाले टाइम पे। अब उन्होंने इसको रोल आउट कर दिया गया है इस फीचर को। फिलहाल ये जो फीचर है बीटा यूज़र के लिए दिया गया है। बीटा यूज़र बोले जिसको टेस्टिंग के लिए इसको रोल आउट कर दिया गया है। इसको आपको अगर बीटा यूज़र हैं तो आपको इसको यूज़ करने के लिए भी आपको पहले इसको ज्वाइन बीटा करना पड़ेगा मल्टी डिवाइस का, या बोल सकते हैं मल्टी डिवाइस सपोर्ट के लिए आपको इसको पहले ज्वाइन बीटा करना पड़ेगा, तो ही आप बीटा वर्जन पे इसको यूज़ कर पाएंगे। और एक्चुअल में इसका यूजेस क्या है, क्या इसके आपको फ़ायदे होने वाले हैं और ये कैसे वर्क करता है दोस्तों, तो आज की वीडियो में ये बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में।
तो दोस्तों कैसे हैं आप, आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो दोस्तों इस चैनल पे आपको मिलेंगी ऑल टेक्निकल रिलेटेड वीडियोस और, और भी बहुत कुछ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना ना भूलें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको जल्दी मिलते रहे। तो thank you.
तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, अगर आप बीटा यूज़र हैं तो आपको सबसे पहले करना क्या होगा, अपने मोबाइल पे जाके प्ले स्टोर में जाके उसको कर लेना है अपडेट। और अगर आप बीटा यूज़र नहीं हैं, अगर आपको बीटा यूज़र पे जाना है तो आपको जाना होगा whatsapp पे। whatsapp पे जाने के बाद आपको करना है इसको ओपन। ओपन करने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पर मिलेगा बीटा यूज़र का अपडेट। आपको दिख रहा होगा बीटा यूज़र के लिए ज्वाइन करने के लिए मिलेगा। ये अभी यहाँ पर आपको ज्वाइन करने को नहीं बता रहा है क्योंकि लीव बता रहा है, मैं ऑलरेडी इसको ज्वाइन कर चुका हूँ। तो आपको वहाँ पर ज्वाइन पे क्लिक करना होगा और कुछ टाइम बाद आपको वहाँ पर अपडेट का मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको कर लेना है अपने whatsapp को अपडेट। जब तक अगर आप whatsapp को अपडेट नहीं करेंगे, अगर आप बीटा यूज़र हैं तो वो आपको ऑप्शन नहीं मिलने वाला। तो उसको मैं अपडेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों डाउनलोड या अपडेट होने के बाद आपको कर लेना है इसको ओपन। जैसे ही आप यहाँ पर इसको ओपन करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन मिलेगा। आप देखेंगे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है जिसका नाम है लिंक डिवाइस करके आपको दिख रहा होगा। आपको इस पर क्लिक करना होगा। लिंक डिवाइस पे आने के बाद आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिलेगा और नीचे की तरफ देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मल्टी डिवाइस बीटा करके और नीचे ज्वाइन लिखेगा। अगर आप पहली बार यहाँ पर आएंगे तो आपको यहाँ पर ज्वाइन करने के लिए बोलेगा। जैसे ही आप वहाँ क्लिक करेंगे तो नीचे आपको यहाँ पर लीव ऑफ बीटा दिख रहा होगा, आपको वहाँ पर ज्वाइन बीटा का ऑप्शन मिल जाएगा और आपको उसको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर लिखा भी हुआ है you are you have join the beta version. और यहाँ पर आपको क्या मिलने वाला है, after your device are linked your phone will no longer need to stay online your phone. यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, चार जगह या बोल सकते हैं चार वेब एड्रेस और एक मोबाइल पे आप अपना whatsapp को यूज़ कर सकते हैं, वो भी मल्टी डिवाइस के सपोर्ट से। तो दोस्तों ये चार एडिशनल डिवाइसेस मतलब like आप whatsapp वेब से अपने कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे या अपने कोई सी भी सेकेंडरी मोबाइल पे whatsapp वेब के थ्रू उसको लॉगिन करके क्यूआर कोड को स्कैन, स्कैन करके ऐसे जगह चार जगह वो यूज़ कर सकते हैं। और एक प्राइमरी मोबाइल जो कि आप यूज़ कर रहे हैं, जिसमें ऑफिशियली आपने ऐप डाउनलोड करके रखा है, उसके थ्रू उसको यूज़ कर रहे हैं, तो एक वो हो गया। मतलब टोटल आप पांच जगह यहाँ पर अपने whatsapp को यूज़ कर सकते हैं। पहले दोस्तों होता क्या, ये ऑप्शन तो आपको पहले भी मिलता था लिंक का डिवाइस वाला, उसमें भी क्यूआर कोड को स्कैन करते थे, बट वहाँ पर क्या लिमिटेशन थे कि अगर आप अब तक आपके मोबाइल का जो आपका मेन नंबर है जहाँ पर आपका whatsapp चालू है वहाँ पर आपका नेट एक्टिवेट होना चाहिए और आपका मोबाइल ऑन होना चाहिए। अगर आपने वहाँ पर नेट ऑफ कर दिया तो whatsapp वेब से काम करना बंद कर देता है। बट ये जो नया ऑप्शन आया है या बोल सकते हैं जो नया फीचर आया है, इससे आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा यही है, अगर आप डेस्कटॉप पे यूज़ करते हैं, अगर आपका मोबाइल स्विच ऑफ भी हो जाएगा या नेट भी बंद हो जाएगा तो कुछ भी हो जाए तो भी आप अपना whatsapp को वहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। दूसरे वेब एड्रेस के थ्रू आपको वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। आप जितनी ज़्यादा लॉगिन करेंगे आप वहाँ पर इजीली उसका यूज़ कर पाएंगे। तो ये होता है whatsapp वेब का जो नया मल्टी डिवाइस सपोर्ट का जो फीचर आया है उसका यूजेस ये है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों लिखा भी हुआ है और उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि जो भी आपकी चैट रहेगी इसके अंदर तो पूरी तरह से एंड टू एंड इनक्रिप्टेड रहेगी और पूरी तरह से सेफ रहने वाली है। आपके मैसेज और कॉल को कोई भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। और यहाँ पर लिमिटेशन में दे दिया गया है you can not message call from web desktop और portal to user have been outdated version of WhatsApp on this phone. वहाँ पर आप कॉलिंग नहीं कर पाएंगे, बाकी आप सब वहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। तो दोस्तों ये तो हो गया, आपने अगर ज्वाइन बीटा कर लेंगे तो यहाँ पर आपको ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा। अब मैं आपको उसको यूज़ करके दिखा देता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर आपको ऐसा ऑप्शन मिल रहा हुआ है। ये नीचे मैंने एक डिवाइस को ऑलरेडी इनेबल या ज्वाइन कर लिया है, आपको दिख रहा होगा डिवाइस स्टेटस में ये मैंने ऑलरेडी यहाँ पर ज्वाइन करके रखा है। चाहो तो आप इसको यहाँ से लॉग आउट भी कर सकते हैं और चाहो तो यहाँ पर उसको रहने देते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक ऑप्शन भी मिल रहा होगा लास्ट एक्टिव टुडे, मतलब उस डिवाइस ने कब यूज़ करा है, सात बज के इक्कीस मिनट पर उसने लास्ट यूज़ करा था और सिग्नाइजेशन भी तभी हुआ है डाटा, मतलब सात बज के इक्कीस मिनट तक उसके बाद डाटा रहेगा। और अगर आप वो चाहे तो यूज़ भी कर सकता है, अगर मैं अपने मोबाइल को स्विच ऑफ या नेट ऑफ भी कर दूँ। अब मैं आपको कोई दूसरा इसमें डिवाइस को यूज़ करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये मैंने अपने एक डिवाइस पे whatsapp वेब को खोल लिया है और आप यहाँ पर देखेंगे दोनों जगह मेरे को यहाँ पर, अब मैं इसको whatsapp वेब से स्कैन कर लेता हूँ। मैं लिंक का डिवाइस पे गया, यहाँ पर आप लिंक का डिवाइस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर यूज़ मोबाइल डेटा पे उसको यूज़ कर देना है, अलाउ कर देना है। और यहाँ पर आपका जो भी पिन पैटर्न या पासवर्ड जो भी मांग रहा है आपको अलाउ करके यहाँ पर इसको, इसको स्कैन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर इसको स्कैन करेंगे तो ये वहाँ पर ऑटो पूरा आपका डेटा वहाँ पर आ जाएगा। उसको दोबारा स्कैन करने को बोल रहा है, दोबारा कर देता हूँ मैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये स्कैनिंग हो चुकी है और पूरा वहाँ मेरा डेटा वहाँ पर पूरी तरह से वहाँ पर आ जाएगा। आपको दिख रहा होगा पूरी चैट वहाँ पर आ जाएगी। अब दोस्तों मेन बात यह है, अगर क्या होता था, अगर मैं अपने मोबाइल का यहाँ पर नेट को आप देखेंगे यहाँ पर दो डिवाइस कनेक्टेड में आपको दिख गया होगा और यहाँ पर कुछ टाइम बाद यहाँ पर डेटा सिग्नाइज होने के बाद डेटा यहाँ पर आ जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पर पूरा मेरा यहाँ डेटा, पूरी चैट्स यहाँ पर आ चुकी हैं। अब दोस्तों अगर मैं अपने मोबाइल का यहाँ पर नेट को बंद कर दूंगा, पहले क्या होता था, अगर मैं अपने मोबाइल का यहाँ नेट को यहाँ पर मैं डाल देता हूँ अपने मोबाइल पे फ्लाइट मोड को, फ्लाइट मोड पे डालने के बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पूरी तरह से बंद हो गया है, बट ये इसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये आराम से चल रहा है। लाइक मैं अपने ही नंबर पे कोई मैसेज भेजता हूँ, ये हाय, तो आप देखेंगे ये चल रहा है बाकायदा, ईजीली ये वर्क कर रहा है।
तो मेन डिवाइस का ये मल्टी डिवाइस का यही फ़ायदा है कि आप कि अगर आप कहीं भी आपको उसको लॉगिन करके रखा है वेब में तो आप इजीली उसको यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपका प्राइमरी जहाँ पर आपका whatsapp इंस्टॉल्ड है वो अगर बंद भी हो जाता है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप वहाँ पर ईजीली उसको यूज़ कर पाएंगे, बिना एनी एनक्रिप्ट के आप मैसेज भी कर पाएंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे ही प्राइमरी नंबर पर नेटवर्क आएंगे या बोल सकते हैं नेट ऑन होगा तो उनके पास वो मैसेज ऑटोमेटिक डिलीवर्ड हो जाएंगे। बट आप जहाँ जहाँ उसके आपने चार जगह उसको लॉगिन करके रखा है तो वहाँ आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, आप इजीली उसको यूज़ कर पाएंगे मल्टी डिवाइस सपोर्ट से। तो ये है मल्टी डिवाइस फीचर दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। और अगर आपको किसी को लॉग आउट करना है तो लाइक मेरे को यही वाला लॉग आउट करना है, यहाँ क्लिक करा और यहाँ से आप लॉग आउट करेंगे तो वो फ़ोन पे ऑटोमेटिक लाइक मैं यहाँ पर मैंने इसको बंद कर रहा है नेट को, मैं नेट चालू कर दिया और यहाँ पर मैंने क्लिक करके इसको कर दिया लॉग आउट। तो जैसे ही मैं लॉग आउट करूँगा तो यह ऑटोमेटिक यहाँ से डिलीट हो जाएगा और वहाँ पर जहाँ पर भी मैंने लॉगिन करके रखा होगा वहाँ से हट जाएगा। तो दोस्तों ये होता है मल्टी डिवाइस का फीचर का जो मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
मैं तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे Comment करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो बनाता रहता हूँ टेक्निकल्स, तो आपको उसके अपडेट सबसे पहले मिलेंगे दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।